संगीता गुप्ता जी भोपाल मध्य प्रदेश से हैं। भागवत जी के ऊपर रखी हुई या ठाकुर जी के पहनाई हुई माला को क्या करना चाहिए? देखिए, भगवान को चढ़ी हुई जो माला है वह प्रसादी माला हो जाती है। तो एक तो यह है कि आप जो भगवान को पुष्प तुलसी आदि अर्पित करते हैं वो भगवान से उतारने के बाद उसको प्रणाम करें और उसको सिर से लगाएं और उसको थोड़ा सूंघना चाहिए। जब भी आप भगवान के ऊपर से पुष्प उतारते हैं तो पुष्प उतारने के बाद उनको पहले प्रणाम करें, मस्तक से लगाएं और फिर उनको ऐसे कोई थाली में, पात्र में, प्लेट में रख करके उनको सूंघना चाहिए। इससे हमारी वासना का नाश होता है। तो एक तो ये करें। फिर ये है कि उन पुष्पों का क्या करें, क्योंकि यदि हम ये करें कि नदियों में विसर्जित करें तो इतने मंदिरों में फूल चढ़ते हैं, इतनी मालाएं चढ़ती हैं, वो सब ले जाकर नदियों में डाली जाए तो नदियां प्रदूषित होंगी। साथ में ही उनको जब निकाल करके घाट पर लगाया जाएगा तो कहीं ना कहीं वो कचरे के ढेर में जाएंगी, फिर वो गंदगी में जा करके मिलेंगी, तो वो भगवान की पूजा की जो मालाएं हैं तुलसी, उसका अनादर होगा। तो क्या करें, आप उसको किसी स्थान पर सुखा लीजिए। कहीं छत पर जगह है तो छत पर ऐसा डाल दीजिए कि वो सूख जाए और धूप में सूख जाएंगे, या कहीं गार्डन में आपके पास कोई गार्डन है, कोई जगह है तो वहाँ सुखा करके तो उसकी खाद भी बना सकते हैं। मालाओं की, पुष्प मालाओं की खाद बहुत अच्छी होती है। आप अपने घर के जो गमले हैं, पौधे हैं, उनमें उसकी खाद डालेंगे तो आपके पौधों के लिए खाद भी मिल गई और उनका उपयोग ठीक हो गया। और यदि खाद बनाने की व्यवस्था नहीं है या नहीं हो पा रहा तो सुखा करके उनको और चूर्ण जैसा बन जाएगा, फिर उसको कहीं भूमि में, मिट्टी में डाल दें। आप उसको मिट्टी को खनन करके थोड़ा गड्ढा बना करके उसमें भी दबा सकते हैं ताकि वो किसी के पैरों में ना आए, तिरस्कार ना हो और वो जाए। तो एक और समस्या होती है कि भगवान की जो फोटो है अब वो खंडित हो गई है, कहीं से फट गई है, तो क्या करें? तो लोग यहाँ वहाँ पटक दें तो तिरस्कार होगा। जल में प्रवाहित करें तो नदियां प्रदूषित होंगी और फिर वो कहीं ना कहीं किनारे लग करके फिर पैरों में आएगी। तो उनके लिए भी उपयुक्त यह है कि किसी नदी तालाब के किनारे जा करके उनको नदी में स्पर्श करा करके विसर्जन का भाव कर लिया, उसके बाद मिट्टी खनन करके उसको भूमि में ही उनका जो है कर दे, भूमि खनन करके, तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वो किसी का तिरस्कार हो, पैर लगे तो बहुत अपराध है। हम तो इस बात के भी पक्ष में नहीं है कि हर कहीं भगवान के फोटो बनाए जाएं। आजकल एक परंपरा चल पड़ी है कि चाहे जैसे पर्चे हों, पंपलेट्स हों, बैनर हों या शादी के कार्ड हों, उनमें भगवान के चित्र छवि बनाई जाती है और फिर वो जहाँ तहाँ पड़े रहते हैं, पैरों में आते हैं, तो यह एक तरह का अपराध है। भाई भगवान का फोटो वहीं बनाए जहाँ उसकी ठीक से सेवा पूजा हो सके या उसको सम्मानजनक स्थिति में रखा जा सके। तो जगह जगह भगवान के चित्र बनाना उचित नहीं है। ऐसे कागज पेपरों पर ही चित्र बनाएं जिनको हम सुरक्षित रख सकें, जिनको हम पैरों में ना जाने दें, जिनकी हम देखभाल कर सकें।